हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे स्किन शाइन क्रीम के बारे में। स्किन शाइन क्रीम नॉर्मली हम फेस पे यूज़ करते हैं और ये हाइपर पिगमेंटेशन के लिए यूज़ किया जाता है। इसके क्या बेनिफिट होते हैं, क्या साइड इफेक्ट होते हैं और किस तरह से यूज़ करना है, क्या सावधानी रखना है, इसी के बारे में आज हम डिटेल में जानेंगे। स्किन शाइन क्रीम एक ऑन काउंटर मिल जाता है, बिना पर्चे से भी आपको मिल जाता है। आप किसी भी केमिस्ट की शॉप से इसको खरीद सकते हैं और ये बहुत ज़्यादा महंगा नहीं होता है, नॉर्मल रेंज में आपको मिल जाएगा, हंड्रेड वन फिफ्टी तक भी ये मिल जाता है। अगर हम इसको यूज़ करने की बात करें तो किसको यूज़ करना चाहिए, जिससे कि आपने हाइपर पिगमेंटेशन देखा होगा, जैसे कि महिलाओं के चेहरे पर या अधिकतर महिलाओं को ये प्रॉब्लम होती है, आधा चेहरा गोरा आधा काला दिखता है, यानी कि महिलाओं को कई बार ही फेस पे पिगमेंटेशन हो जाते हैं, यानी कि जैसे ये वाला एरिया होता है महिलाओं का वो काला पड़ जाता है, कई बार नाक का एरिया भी काला पड़ जाता है, कई बार यहाँ भी मतलब आधा चेहरा काला आधा गोरा दिखता है। तो ऐसे में क्या है, महिलाओं को भी थोड़ा अच्छा फील नहीं होता है कि मेरा चेहरा कैसा दिख रहा है और अभी मैं क्या करूँ इसको साफ करने के लिए। थोड़ी सी डार्क कलर की स्किन आ जाती है तो उसको रिमूव करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसको आप लगातार डेढ़ से दो महीने तक यूज़ कर सकते हो। अगर आपको ये सूट हो जाता है तो आप इसको कंटिन्यू भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे कोई भी केमिकल की चीज़ें लगातार कंटिन्यू यूज़ नहीं करना है, इनके आगे जाके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। अगर हम इसके बारे में सावधानी की बात करें तो आपको जब भी इसका यूज़ करना है, सिर्फ इस अकेले को यूज़ नहीं करना है, आप अपने नियरेस्ट डॉक्टर से कंसल्ट करें। डॉक्टर इनके साथ में आपको कुछ दवाइयाँ भी प्रिस्क्राइब करते हैं। अब मेलाज्मा आपको क्यों हुआ है, इसके कारण के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। कई बार ये समस्या जैसे महिला गर्भवती होती है, यानी कि प्रेगनेंसी के दौरान भी मेलाज्मा हो जाता है। क्यों? क्योंकि महिलाएं बराबर न्यूट्रिशन नहीं लेती है, उनको ब्लड की कमी हो जाती है, बराबर डॉक्टर को नहीं दिखाती है, तो इस कारण भी ब्लड की कमी से भी महिलाओं को आधा चेहरा काला आधा गोरा हो जाता है, यानी कि डार्क सर्कल टाइप मेलाज्मा दिखाई देता है। तो अगर आपको ब्लड की कमी से ऐसा हो रहा है तो डॉक्टर आपको साथ में ब्लड बढ़ाने की दवाइयाँ भी देंगे, विटामिन सी भी देंगे और विटामिन ई भी देंगे, क्योंकि विटामिन ई हमारे कलर को फेयर करने में हेल्प करता है, नई जो सेल्स रहती है उनको रिकवर करता है, नई सेल्स को जल्दी से बढ़ाता है। सिर्फ स्किन शाइन क्रीम लगाने से बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता है, आपको उसके साथ में अगर मेडिसिन भी लेंगे तो जल्दी से रिजल्ट मिलेगा आपको। जो रिजल्ट आपको एक महीने में मिलना है, अगर आप मेडिसिन के साथ में लोगे तो आपको पंद्रह दिन में ही वो रिजल्ट मिल जाएगा।
अब डॉक्टर आपको अदर मेडिसिन भी प्रिस्क्राइब करते हैं, वो भी आपको कंटिन्यू लेना है जब तक डॉक्टर आपको रिकमेंड करे, और स्किन शाइन क्रीम आपको लगाना है। शुरुआत में तो आपको सिर्फ नाइट में ही लगाना है इसको। जब भी आप लगाते हैं तो अपने हाथों को और, अ, चेहरे को नॉर्मल ठंडे पानी से वॉश कर ले, चेहरे को सुखा ले, पूरे फेस पे नहीं लगाना है। जहां भी आपको वो डार्क सर्कल या मेलाज्मा हो रहा है, जो काला काला चेहरा आपका दिख रहा है, सिर्फ उसी एरिया तक आपको इसको अप्लाई करना है, ना कि पूरे चेहरे पे। ओके, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपने जहां लगाया वहां की स्किन आपकी निकल गई है, ज़्यादा गोरा लग रहा है आपको, तो फिर आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। अगर डॉक्टर आपको बोले कि पूरे फेस पे अप्लाई करो तो करना है, नहीं तो नहीं करना है। ओके, अब इसके साथ में आपको सावधानी ये रखना है कि आपको इसको लगातार रोज नहीं लगाना है। ओके, अगर डॉक्टर ने आपको बोला है कि आप पर डे नाइट में इसका यूज़ करो तो आपको जब तक बोला गया है तब तक ही यूज़ करना है। अगर आप अपनी मर्जी से ले रहे हैं तो आपको एक महीने तक तो इसको लगातार यूज़ करना है। उसके बाद में आपको एक दिन छोड़ के एक दिन करना है, अगले महीने में आपको दो दिन का गैप दे करके लेना है, और उसके बाद में आप वीकली यानी कि हफ्ते में एक बार लगाओ, उसके बाद में धीरे धीरे करके इसको बंद करना है। अब अगर साइड इफेक्ट के बारे में हम बात करें तो साइड इफेक्ट में क्या-क्या हो सकता है। लगाने के बाद में आपको अगर चेहरे पे जलन हो रही है, चेहरा ज़्यादा लाल पड़ रहा है, आपको खुजली हो रही है, या लाल कलर के चकत्ते उठ रहे हैं, या पिंपल्स भी उठ रहे हैं, तो फिर ऐसी कंडीशन में आपको इसको नहीं लगाना है। आप समझ सकते हो कि आपको इससे एलर्जी हो रही है। लगाने से पहले आप एक पैच टेस्ट कर सकते हो, यानी कि अपने हाथ पे उसको अप्लाई करके देखो दस पंद्रह मिनट तक। अगर हाथ पे कुछ नहीं होता है तो इसका मतलब है कि ये क्रीम आपको सूट हो सकता है। और जब भी आप लगाए तो पूरे फेस पे इसको अप्लाई नहीं करना है, सिर्फ जहां जहां आपको कालापन दिखाई दे रहा है सिर्फ वहीं लगाना है। इसके साथ में आपको सावधानी क्या बरतना है, अगर मान लो आपको इस क्रीम से एलर्जी होती है या इसमें जो ड्रग है उनसे एलर्जी होती है तो आपको इसको कभी भी यूज़ नहीं करना है। जब भी आप इनका यूज़ करें तो पानी सबसे ज़्यादा पीना है, क्योंकि महिलाएं कई बार पानी नहीं पीती, इसीलिए स्किन लूज पड़ जाती है, स्किन ड्राई हो जाती है। तो आपको ये इससे गलतियाँ नहीं करना है, आपको हाइड्रेट रहना है। इसके बाद में आपको विटामिन ई का सप्लीमेंट भी लेना चाहिए।